Hello guys, welcome to my channel autism and music. मैं हूं Komal Thakur, parenting and autistic child. Guys, मैंने पहले भी आप लोगों के साथ शेयर किया है कि अर्नब में कौन कौन से sensory issues हैं। लाइक अर्नब में टेक्टाइल सीकिंग है, Arnav auditory seeking, visual seeking, ये तीन uh, जो sensory issues जो हैं वो हैं अर्नब में अभी तक हैं, uh, पहले भी यही थे। तो uh, आज की ये जो क्लिप्स मैंने आगे ऐड की हैं, ध्यान से देखिएगा। काफ़ी सारे पेरेंट्स को ये भी लगता है कि अर्नब अभी पूरी तरह से क्योर हो चुका है, उसका autism पूरी तरह से क्योर हो गया है। और मैं क्यों बोलती रहती हूँ हमेशा कि हम autism को पूरी तरह से चेंज नहीं कर सकते, क्योर नहीं कर सकते, हम बस सिम्टम को इम्प्रूव कर सकते हैं। डेफिनेटली ये एक पॉजिटिव वीडियो ही होने वाला है। इस वीडियो से आप काफ़ी सारी चीज़ें सीखेंगे, आपकी सोच बदलेगी और आप autism की जो ट्रू पिक्चर है उसको समझ पाएंगे, उसको देख पाएंगे। सो, ये जो क्लिप्स हैं ये वो क्लिप्स हैं जहाँ पे अर्नव विजुअल सीकिंग कर रहा है, ऑडिटरी सीकिंग कर रहा है। टेक्टाइल का इसमें मैंने नहीं दिखाया, टेक्टाइल में मैंने पहले आपको काफ़ी बार दिखाया है। तो ये दो से, sensory issues इसमें आपको देखेंगे, जिसके बाद आपको कम्प्लीटली ये चीज़ श्योर हो जाएगी कि हाँ अर्नव में ये sensory issues हैं। तो मैं चाहती हूँ कि सबसे पहले आप ये क्लिप्स देखिए, उसके बाद मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करती हूँ। तो यहाँ पे गाइस अर्नव विजुअल सीकिंग कर रहा है। इस वीडियो को अर्नव दिन में तीन से चार बार देखता है और इसी तरह से टीवी के करीब जाके देखने की कोशिश करता है। और जब भी ये वीडियो वो देखता है, विजुअल सीकिंग सीकिंग करता है, इसमें वो पूरी तरह से लॉस्ट हो जाता है। मतलब आ, उसका जो अजीब सा बिहेवियर है वो आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ से आप क्लियरली ये चीज़ें देख पाते हैं। थोड़ा थोड़ा उसमें हैंड फ्लैपिंग भी आ रहा है, तो एक अजीब ही बिहेवियर होता है। और यही होता है जब हमारे बच्चे stimming में इन्वॉल्व होते हैं तो उनको आसपास की कोई खबर नहीं रहती है। तो ये एक देखिए यहाँ पे आपको ये चीज़ें बिल्कुल क्लियर दिख रही हैं। यहाँ से देखते हैं टीवी, हाँ उधर से देखो, वेरी गुड। आईज खराब हो जाती है। जी आप क्या देख रहे हो?
क्रीम वाला देख रहा हूँ।
इधर आओ तो।
केक देख रहा है। पोलो देख रहा है।
हाँ इधर बोलो, क्या देख रहे हो?
मम्मी जी मैं बॉल देख रहा हूँ।
अच्छा अच्छा, आप देख रहे हो पोलो की शेप बन रही है इसमें। जो पोलो आता है ना मार्केट में, वो खाता है ये भी कभी कभी, तो ये इसको पोलो समझ रहा है। आंटी क्या बना रही है?
पोलो।
केक बनाया?
अंकल अर्नब केक बनाएगा।
ओके, इसको केक बनाना है। ओके, तो देखो आंटी ने कितनी पोलो रखी, काउंट करो।
थ्री पोलो। One two three four five.
हाँ कितनी है?
Five.
फाइव। अरे ये क्या निकाला आंटी ने?
Toffee.
हाँ क्या निकाला?
Toffee.
टॉफी।
टॉफी।
अब चेंज कर दो। फिनिश हो गया केक, अभी चेंज कर दो।
कौन सा मम्मी?
हाँ अब बैक करो इसको। हाँ अब क्या देखोगे आप?
ये।
नहीं, ये कचरा वीडियो नहीं देखना है।
फ़ूड ईटिंग
नहीं, और कुछ और देखो।
कौन सा? चीकू।
चीकू तो आता नहीं है इसमें।
कौन सा ये?
क्या देखोगे?
ये। ये।
ये देखो, ये वाला वीडियो देखना है जिसमें इसको अजीब सी साउंड आती है। फ़ूड ईटिंग शो इसका फेवरेट है। तो कहाँ से देखोगे आप? सोफे पे बैठ के देखो, जाओ। यहाँ से नहीं देखना है, आइज़ खराब हो जाती है।
मार्च का पहला हफ्ता चल रहा है और आज है गुरुवार। मैं सुबह करीब छह बजे उठ गया था।
हाँ तो फिर से।
तो गाइस अभी जो आपने क्लिप्स देखी उसमें क्लियरली आप लोगों को दिख रहा है कि अर्नव विजुअल सीकिंग कर रहा है, ऑडिटरी सीकिंग कर रहा है। तो अब आ, मुझे नहीं पता इन वीडियो से आप लोगों ने क्या क्या चीज़ें समझी होंगी, तो लेट मी एक्सप्लेन। तो ये क्लिप्स जो मैंने आप लोगों को दिखाई हैं, ये एक ट्रू पिक्चर है autism की, आप लोगों को ये दिखाने के लिए कि अर्नव में sensory issues अब भी हैं। लेकिन इन क्लिप्स को आप लोगों के साथ शेयर करने का मतलब आ, सिर्फ इतना है ताकि मैं आप लोगों को समझा सकूं कि अर्नव का बिहेवियर जो आप लोगों को इतना शांत दिखता है, आप लोगों को ये तक लगता है कि अर्नव का autism इम्प्रूव हो चुका है, वो काफ़ी अच्छे लेवल पे है। तो ये चीज़ें समझाने का मतलब सिर्फ इतना है कि कैसे autism के सिम्टम के साथ हम अर्नव को कितनी खूबसूरती से मैनेज कर पा रहे हैं, यही मैं बोलूँगी, खूबसूरती ही बोलूँगी गाइस। सालों की मेहनत है, उसको इन चीज़ों के लिए ट्रेन किया गया है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमें ये सब चीज़ें फेस नहीं करनी पड़ती हैं। आप लोगों को ये लगता है कि हमें ये सेंसरी इशू फेस नहीं करने पड़े, या हम लोगों ने मतलब हम लोगों को कुछ ईजी था, हमारे टाइम पे कुछ चीज़ें ईजी थी। नो, हमारे चैलेंजेस भी आपके जैसे ही हैं, आपके जैसे ही थे। फ़र्क सिर्फ इतना है कि शायद हम इन चीज़ों को बेटर ढंग से मैनेज करने में कामयाब हो पाए हैं। सो, यहाँ पे ये क्लिप शेयर करने का मीन सिर्फ इतना है कि आप लोग समझें कि sensory issues जो हैं वो हमेशा बच्चे के साथ रहते हैं। autistic बच्चों के लिए जो stimming है, जो अभी तक मैंने समझा है अपने एक्सपीरियंस से, stimming उतनी ही इम्पॉर्टेंट है जैसे एक आदमी को सांस लेना जो है इम्पॉर्टेंट है। अगर आदमी सांस नहीं लेगा तो वो ख़त्म हो जाएगा। उसी तरह से autistic बच्चे अगर stimming नहीं करेंगे तो उनके लिए लाइफ स्पेंड करना बहुत मुश्किल है गाइस। आप में से काफ़ी पेरेंट्स इस चीज़ को समझने की कोशिश नहीं करते हैं और हर बार आपका गोल यही होता है कि कैसे मैं sensory issues को जड़ से पूरी तरह से ख़त्म कर दूं। तो वो चीज़ क्या होगी, आप अल्टीमेटली अपने autistic बच्चे को मजबूर कर रहे हैं एक घुटन भरी ज़िंदगी जीने के लिए।
तो एक बार मेरे नज़रिए से ये चीज़ें समझने की कोशिश ज़रूर करना, ये कोशिश ज़रूर करना समझने की कि स्टीमिंग आपके बच्चे के लिए क्या करती है। जितना टेंशन स्ट्रेस आपके autistic बच्चे की लाइफ में है, उसका कोई फ्रेंड नहीं है, कम्युनिकेशन वो इतना ज़्यादा नहीं कर पाता है। आप देखिए कि उसके लिए इंटरेस्ट भी कितने कम हैं, स्किल्स भी कितनी कम हैं उसके अंदर, किस तरह से वो लाइफ स्पेंड करेगा। तो स्टीमिंग क्या करती है, उनको शांत रखती है, रिलैक्स रखती है और एक तरह से एंटरटेनमेंट करती है। तो हमारा गोल कभी भी ये नहीं होना चाहिए कि sensory issues को हम पूरी तरह से ख़त्म करें। हमारा एज ए पेरेंट सिर्फ गोल इतना है कि हम sensory issues को जब मर्जी चाहें, पब्लिक प्लेस हो, कोई भी प्लेस हो, जब भी हम बच्चे को इंस्ट्रक्शंस दें, कैसे भी करके हम उस स्टीमिंग को कंट्रोल कर सकें। जब ऐसी सिचुएशन आ जाए कि वो स्टीमिंग लोगों के सामने आपको embarress करे या बच्चे को embarress करे, तब हम उस स्टीमिंग को मैनेज कर सकें, कंट्रोल कर सकें। ये लेवल हमको अचीव करना है। तो ये क्लिप्स में देखा कि ये सब चीज़ें अर्नब में भी हैं। अब आपने वीडियोस में अगर नहीं समझा है तो दोबारा से उन क्लिप्स को देखिए और देखिए कि हम लोग उनको कैसे मैनेज कर रहे हैं। जब भी ये स्टीमिंग पब्लिक प्लेस में होती है या घर में होती है तो मैं इसी तरह से मैनेज करती हूँ। जब अर्नब उस वीडियो को देख रहा है तो अर्नब पूरी तरह से उसमें घुस जाता है, अजीब अजीब सा बिहेवियर करता है। आप देख देख रहे हैं कुछ हैंड फ्लैपिंग भी हो रही है, कुछ अजीब सा बिहेवियर होता है, पूरी तरह से लॉस्ट हो जाते हैं जब स्टीमिंग करने का मन करता है। तो एक्चुअली उनको आसपास की कोई खबर रहती ही नहीं है गाइस। तो मैंने क्या किया उसको, तो आप देखोगे फर्स्ट टाइम ही जब मैंने उसको बोला कि अर्नब आप इतनी नज़दीक से टीवी क्यों देख रहे हो, आपको आपकी आईज़ ख़राब हो जाएंगी बेटा, सोफे पे जाके देखो। तो यहाँ से आपने देखा मैंने उसको ऑर्डर नहीं दिया, ना ही मैंने उसको गुस्से से बोला कि ये वीडियो नहीं देखना है, ये गंदा वीडियो है, इसको चेंज करो। नो, मैंने इस तरह से नहीं बोला, क्योंकि जब भी आप autistic बच्चे को चिल्ला के ऑर्डर देते हैं, एक रिक्वेस्ट ना करके ऑर्डर दे के जब आप कोई चीज़ कमांड को पूरा कराने की कोशिश करते हैं ना, तो autistic बच्चे चिढ़ जाते हैं और चिढ़ के बार बार जानबूझ के उस बिहेवियर को करते हैं, तो इससे उनका बिहेवियर ख़राब होता है। तो पोलाइट वे में, रिक्वेस्टफुल वे में आपको बात करनी है। अन्ना दो मिनट थोड़ा सा रख दो। तो अभी आप देखो मैंने उसको थोड़ा सा बोला है कि मुझे वीडियो बनाने दो, उसके बाद आप बॉल खेलना है। और ये मेरा बेटा है, हाय बोल दो।
हाय।
तो इंस्ट्रक्शंस को वो इतना उसको समझ में आ जाता है कि डिस्टर्ब हो रहा है, तो उसको अभी ऑडिटरी सीकिंग करनी है, बॉल को बार बार टैप करके उसका साउंड लेना है। तो आप देख सकते हैं ये भी एक तरह की ऑडिटरी सीकिंग ही है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो एक बार में बोलने से वो मान गया। तो एक एकदम से आपने देखा फर्स्ट इंस्ट्रक्शन देने के बाद ही जब वो विजुअल सीकिंग कर रहा था तो वो वो वहाँ से हट गया और सोफे पे बैठ के चला गया। फिर मेरा गोल था कि मैं उस वीडियो को चेंज करवाऊँ, तो अगेन मैंने उसको एक रिक्वेस्ट वे में बोला कि अभी कुछ और देखते हैं, कुछ और देखते हैं। तो उसने मुझे खुद ऑप्शन दिया, फ़ूड ईटिंग शो देखें तो वो खुद ऑप्शन देता है। अगर वो ऑप्शन नहीं देता तो मैं ऑप्शन देती कि हिम बस देखें या फ़ूड ईटिंग शो देखें। तो इस तरह से बोल के भी आपको बात करनी है तो उसने चूज़ किया फ़ूड ईटिंग शो। क्यों फ़ूड ईटिंग शो चूज़ किया? क्योंकि फ़ूड मुकबैंग के जो वीडियो होते हैं उनसे, उससे उसकी ऑडिटरी सीकिंग जो है वो पूरी होती है। तो उसने फिर फ़ूड ईटिंग शो लगा दिया। अब ऑडिटरी सीकिंग जब वो करता है तो टीवी में मुकबैंग के वीडियो लगा के वो टीवी में नहीं देखता है, वो घूमता रहता है, खाली उस साउंड को इंजॉय करता है। तो यहाँ से आपने देखा, मैंने उसको दूसरी सीकिंग पे शिफ्ट किया। अब मेरा मीनिंग ये था कि मैं ऑडिटरी सीकिंग से भी थोड़ा देर पाँच दस मिनट करने ही देना है, वो नीड है, वो पूरा करने देना है। उसके बाद फाइव टेन मिनट्स के बाद मैंने उसको फिर से बोला कि ओके अब कुछ और देखते हैं। एंड then उसने खुद ऑप्शन दिया हिमबस देखते हैं। अब हिमबस एक ऐसा चैनल है जो हमारे हिमाचल का चैनल है जिसमें पहाड़ दिखते हैं, बहुत नेचर दिखती है, बहुत अच्छा लगता है, एक शांत शांति वाला चैनल है एक। तो उसके ऊपर मैंने उसको शिफ्ट कर दिया। वही मेरा अल्टीमेट गोल था कि वो उसको देखे और उसको वो फाइव टेन मिनट देखता है, उसके बाद भूल जाता है क्योंकि उसमें इतना इंटरेस्ट उसको आता नहीं है, फिर वो वहाँ से हट जाता है। तो अब पब्लिक प्लेस में सेम वे में अगर ये चीज़ हो रही है, पब्लिक प्लेस में अर्नब क्या करता है, टेक्टाइल टेक्टाइल क्या करता है, बीच में आपने वीडियो में भी देखा होगा, एक बार उसका हाथ ऊपर गया तो वो हेयर को ऐसे ऐसे मसलता रहता है, यानी कि टेक्टाइल उसको चाहिए। तो काफ़ी लोग बोलते हैं कि हम कैप क्यों लगाते हैं, तो कैप लगाने का कई बार मीनिंग ये मतलब ये भी होता है गाइस, कई बार उसका टेक्टाइल इश्यूज जब उसके हेयर बड़े हो जाते हैं तो क्या होता है, उसके हाथ बार बार जाता है ऊपर, तो हम लोग कैप यूज़ कर लेते हैं। तो कैप जब ऊपर होती है तो हैंड फिर ऊपर नहीं जाता है, तो वो भी उसका यूज़ अच्छा हो जाता है। तो सेम पेरेंट मेरे से एक पूछ रहे थे कि मेरी बेटी भी हेयर को ऐसे टच करके टेक्टाइल सीकिंग करती है, तो सेम आप भी ऐसा कर सकते हैं, कैप पहना सकते हैं उसको और बीच में इंस्ट्रक्शन देके डिस्ट्रैक्ट हम लोगों को करना ही है। जब भी वो हाथ ऊपर जा रहा है, अगर आप कैप नहीं भी लगा रहे हो तो बच्चे को पॉइंट करने के लिए बोलो। जब भी हम लोग बाहर गए हैं किसी चीज़ को पॉइंट करने के लिए बोलो, उसको बातों में उलझाओ। मैं ऐसे ही करती हूँ और अर्नब को बाहर पूछना स्टार्ट कर देती हूँ, ये चीज़ कहाँ है दिखाओ, ये चीज़ कहाँ है। अब उसकी फिंगर दूसरी जगह पॉइंटिंग में इन्वॉल्व हो गई।
अंकल जी कल आ रहे हैं।
ओके
ला रहे हैं अंक डोर खोलेंगे।
बेटा, वो लोगों का खाना है, नीचे कोई आ, आया होगा डिलीवरी बॉय खाना लेके, तो उसको लग रहा है कि हमको तो डिलीवर नहीं कर रहा है, दैट्स वाई वो मुझे पूछ रहा है कि अंकल चिकन ला रहे हैं। तो ये चीज़ें हैं गाइस। तो आज के इस वीडियो से आप लोगों को कम्प्लीटली क्लियर हो चुका होगा कि ये चीज़ें हमारी लाइफ में भी हैं, हमारी लाइफ में भी चैलेंज वैसे ही हैं, वैसे ही थे जैसे कि जैसे कि आपकी लाइफ में है। तो हम लोग भी मैनेज करने की कोशिश कर रहे हैं और डेफिनेटली जब हम अर्नव इधर आओ मेरा बच्चा।
अंकल बाइक में बैठे हैं।
तो क्यों नहीं भेज रहे बाइक में? ओके ये देखो।
हमारे चिकन हमारा चिकन आएगा।
हाँ इधर आओ, क्या हुआ बोलो।
हमारा टू चिकन आएगा टू।
अब देखो डिलीवरी बॉय को वो वापस जाने नहीं दे रहा है, वो डिलीवरी ऊपर वाले फ्लोर में करके वापस जा रहा है, तो वो उसको मना कर रहा है कि वापस मत जाओ, हमारे यहाँ पे भी डिलीवर करके जाओ। तो ये सब चीज़ें हैं। बेटा दो मिनट, दो मिनट बस कंप्लीट हो गया वीडियो। तो यही गोल है गाइस, और इस चीज़ की गारंटी मैं आप लोगों को ज़रूर देती हूँ गाइस कि आप डेफिनेटली sensory issues को टैकल करने में ज़रूर कामयाब होंगे।
बेल बजेगी।
बस 24 घंटे बच्चा आपके साथ रहता है, उसको ऑब्जर्व करने की ज़रूरत है, किन किन चीज़ों से वो इरिटेट होता है, किस तरह से आप उसको हैंडल कर सकते हैं। बस उसको ऑब्जर्व करते रहना है पूरा दिन, किन चीज़ों से उसको गुस्सा आता है, इरिटेशन होता है, उन चीज़ों को हम लोगों को अवॉइड करना है और सॉफ्ट वॉइस में हमेशा कोई भी काम करने के लिए बोलना है। तो डेफिनेटली आप जो है वो सब चीज़ों को मैनेज करने में कामयाब हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं हो सकता है कि थेरेपी थेरेपी भी काम करती है। थेरेपी इनिशियल ईयर में हमारे लिए बहुत बड़ा जो है ना हेल्प है, जब बच्चा कुछ भी नहीं समझता है। अभी तो अर्नव समझता है, बोलने से उसको चीज़ें समझ में आ रही हैं। फाइव सिक्स ईयर तक तो वो बोलता नहीं था, हाँ वो सुनता था, सुनना भी नहीं है, कोई नेम रिस्पॉन्स भी नहीं करना है, तो उस टाइम पे थेरेपी का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। लेकिन थेरेपी बंद होने के बाद फिर पेरेंटिंग का मेन रोल है, हम अपने बच्चे को कैसे मैनेज करेंगे, फिर हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। थेरेपी आपको बच्चे को रेडी करके देती है, दे देती है, बच्चा सुनता है, समझता है, बोलता है, उसके बाद आपको बच्चे को खुद हैंडल करना सीखना है। तो इस वीडियो को अब मैं यहीं पे एंड करूंगी। I hope कि इस लाइव एक्सपीरियंस से आपको काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिली होंगी। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।